हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शशांक और आप देख रहे हैं Khojdeal. इस महीने मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि मैं जितने भी कूलिंग अप्लायंसेज हैं जिनकी आपको रिक्वायरमेंट हो सकती है उन सब के ऊपर वीडियोस बनाऊंगा। दो वीडियोस मैं ऑलरेडी बना चुका हूं Split AC और विंडो एसी के बारे में, लेकिन वो डेढ़ टन के एसी थे। अगर आपको वो वीडियोस देखनी है तो ऊपर कॉर्नर में ये आपको आई बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप वो प्लेलिस्ट की सारी वीडियोस देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में आज हम आपको दो टन स्प्लिट एसीज के बारे में बताएंगे। हमेशा की तरह हमारी Khojdeal टीम ने इस बार भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी। हमने काफ़ी सारे मॉडल्स चेक करे थे, उनके फीचर्स चेक करे थे, सारे के सारे मॉडल्स अच्छे brands के थे और इसी, इसी तरह हमने एक लिस्ट बना के तैयार करी है जिसमें ये top 10 मॉडल्स हमको, हम आपको दिखाएंगे। नंबर 1 पोजीशन पर आप देख रहे हैं Carrier 2 ton split AC. उसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं और उसकी इमेज और फीचर्स आपने चेक कर लिए होंगे। अगर कोई यहाँ पर मिस हो जाता है तो आप वीडियो को रिप्ले कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Amazon का लिंक आपको मिल जाएगा। Amazon वेबसाइट पे ये सारे के सारे मॉडल्स अवेलेबल हैं, वहाँ पर जाकर आप इनके सारे फीचर्स डिटेल में चेक कर सकते हैं और चाहे तो ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। नंबर 2 पोजीशन पर हमने रखा है Godrej 2 ton split AC. Model number again आप चेक कर सकते हैं। इसके जो फीचर्स होते हैं वो सारे मैंने पिछली वीडियोस में भी बता रखे हैं, लेकिन फिर मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप कभी भी एसी खरीदना चाह रहे हैं तो उसमें कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती हैं, जैसे कि उसकी जो कॉयल है वो किस मटेरियल की बनी हुई है। यूजुअली इसमें कॉपर और एल्यूमिनियम दो मटेरियल की कॉइल्स अवेलेबल होती हैं। कॉपर वाली थोड़ी एक्सपेंसिव होती है लेकिन क्वालिटी वाइज बढ़िया होती है। एल्यूमिनियम कॉयल वाले Air Conditioners भी मार्केट में अवेलेबल हैं। बाकी आपको ये भी ध्यान रखना होता है कि आपके घर के हिसाब से आपको विंडो एसी चाहिए या Split AC. फ़र्क दोनों में कुछ नहीं होता। विंडो एसी का बस इतना है कि उसके सारे इक्विपमेंट्स जो भी उसके अंदर होते हैं वो एक यूनिट के अंदर होते हैं। Split AC में ये होता है कि आपकी जो फैन यूनिट होती है वो आपके रूम में इंस्टॉल्ड होती है और जो आपकी कूलिंग यूनिट होती है उसको आप बाहर का इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कूलिंग आपके फैन के थ्रू, आपके एसी के फैन के थ्रू आपके रूम तक पहुंचाती है। ये इतना सा फर्क होता है, इसके अलावा कुछ फर्क नहीं होता। बाकी अगर आपको लगता है 2 टन Split AC इसका क्या मतलब है, तो मैंने पिछली वीडियोस में ये बातें क्लियर कर रखी हैं कि आपके रूम के साइज के हिसाब से अलग-अलग पावर के एसीज मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे पौन टन का एसी, 1 टन का एसी, 1.5 टन और 2 टन का। आज ये जो 2 टन वाला आप देख रहे हैं इसका मतलब है कि जो अगर आपका रूम है, अगर उसका साइज 300 Sq Ft तक का है तो उसमें आप 2 टन का Split AC यूज करना चाहिए आपको, अगर आप पूरा रूम कूल करना चाहते हैं। अगर 300 Sq Ft से छोटा है थोड़ा रूम का साइज तो आप 1.5 टन का एसी भी कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन 300 Sq Ft तक के लिए 2 टन ही आपको लेना चाहिए, तभी आपका पूरा रूम कूल हो पाएगा। इनके अलावा जो बाकी और फीचर्स आपको ध्यान में रखने होते हैं उसमें ऑब्वियस सी बात है जो भी अप्लायंस आप खरीद रहे हैं उसकी वारंटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो एसीज के मामले में अगर मैं वारंटी की बात करूं तो इसमें दो तरीके की वारंटी आपको मिलती है। एक तो जो आपकी यूनिट है उसकी वारंटी आपको मिलेगी, दूसरा जो उसका कंप्रेसर होता है, कंप्रेसर पर अलग से आपको वारंटी मिलती है।
कुछ brands इसमें पाँच साल की वारंटी देते हैं और कुछ brands इसमें दस साल की वारंटी दे सक देते हैं। और जो एसी यूनिट की वारंटी है वो यूजुअली दो साल तक की होती है। जैसे कि स्क्रीन पर आप इस वक्त देख सकते हैं Blue Star का Split AC हम आपको दिखा रहे हैं दो टन का। इस पर पाँच साल की कंप्रेसर पर वारंटी और दो साल की एसी यूनिट पे। नंबर एट पोजीशन पर Daikin two ton split AC देख सकते हैं आप। इसके अगर वारंटी की हम बात करें तो वन ईयर की कंडेंसर पर वारंटी है। कंडेंसर मतलब आपकी जो बेसिक एसी की जो यूनिट है, और 10 साल की वारंटी आपको कंप्रेसर पर मिलती है। तो वारंटी का काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ जाता है, ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं। बाकी और जो इसमें फीचर्स होते हैं उसमें नॉर्मल एक कूलिंग का काम हर एसी का होता है, लेकिन कूलिंग से अलग कुछ स्पेशल मोड्स आपको मिलते हैं, जैसे कि sleep mode, turbo mode, dehumidifier. इन मोड्स के बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है तो हमने एक आर्टिकल लिखा हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस आर्टिकल का लिंक मिल जाएगा, जहां पर हमने एक एक फीचर के बारे में डिटेल में बात करी हुई है। साथ में एक Buying Guide भी हमने पब्लिश करी हुई है उसी आर्टिकल पर, जहां पर आप एक एक पॉइंट चेक कर सकते हैं। एक एसी खरीदते टाइम आपको उनमें से किस किस पॉइंट का ध्यान रखना होता है, एक एक बात हमने उस पर क्लियर लिखी हुई है। नंबर टेंथ और आज की लास्ट पोजीशन पर Lloyd two ton split AC हमने डाला हुआ है। लॉयड एक हैवल्स कंपनी का प्रोडक्ट है। हैवल्स कंपनी काफ़ी पुरानी और काफ़ी पॉपुलर कंपनी है, तो ये भी काफ़ी अच्छा ब्रांड है जो हमने आपके सामने आज शो किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर सकते हैं। ये प्लेलिस्ट बनाने में हमने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है, एक एक ब्रांड आपके लिए चूज़ करा है। If you like the video, please like it and share it with your friends and family. You can also subscribe to our channel so that you will get the notifications of our next video or upcoming videos in your mailbox.